हेलो लोस्तो मेरा ना में आमन और मेरे यूटूब चैनल का ना में अमन सावला जैसे कि आप मेरे पिछले वीडियो देखे रहेंगे तो उसमें मैंने कॉंट्रैक्ट के बारे में पूरा डीटेल और एग्जामपल्स मिनिक सब समझाया था तो इसके पिछले वीडियो जिसमें मैं ताइपस ओप कॉंट्रैक्ट में अन दे बैसीब अपर्फार्मेशन समझाता व्यसे ही आजकी वीडियो में मैं आज ले के आहा हूँ осьिसाओ पक्षाफ तर्फॉर्फर्मार्णस जो थर्ड टैप है जिसके अंदर वी और सेपालू स देखते हैं, executed contract है क्या, executed contract है क्या, executed contract मतलब क्या, executed contract मतलब एक ऐसा contract, जब वो contract दो पाटी के बीच में होता है, और वो contract successfully complete हो जाता है, एक valid contract बंके पूरा success fully, law fully, rights for obligations fully complete हो जाता है, तो वो हो गया हमारा executed contract, जैसे कि मैंने पहले भी valid contract में, जैसे contract का meaning समझाते हैं, उसमें जो example दिया था, और वो example में जैसे दोनों पाटी के बीच में जो contract था, वो success fully complete होगा, वो executed contract हो जाता है, अभी हम दूसरे पर चाते है, executory contract, कौन्छा contract है, executory contract, executory contract मतलब क्या, अभी दों पाटी की भीच में जब contract होता है, तो दोनों पाटी में से, एक पाटी जो है, वो अपना contract complete करती है, पर जब दूसरी पाटी की बारिया आती है, तो उसका contract अदूरा रहर जाता है, मतलब तोड़ा बाकी रहरे जाता है, तो जो contract हुआ वो contract है executory contract कैसा executory contract अभी यहाँ पर समझो दो पाटी है एक है P और एक है Q तो P ने offer दी Q को कि भाई तुम्हेरे पास से 100 bags खरी तो मैं तिरको उसमें discount दूँगा तो पी ने Q को offer दी और इसने accept किया तो अभी क्या हुआ इसने इसको bags दे दी बट उसने जो पिरेट था थोड़ा सब्सक्राइब जिसमें उसको payment करने करता कि इसको Q को payment करने करता वो फेल हो गई वो क्या हो गई फेल होए तो यह टाइप का contract executory contract बन जाते है कैसा contract बन जाता है executory क्योंकि इसमें एक पाटी ने पूरा जो contract क्या और दूसरी जो पाटी उसने contract complete नहीं किया आधा अधूरा रखा तो यह जो contract हो गया वो executory contract हो गया हम आगे बढ़ते हैं unilateral contract कैसा contract unilateral unilateral contract मतलब क्या वो contract में offer plus acceptance तो होता ही है बड़ उसमें एक condition होती है एक जो offer करता है वो accept करता है offer जिसने offer की और जो वो offer का हगदर है वो उसको accept करता है तो इसमें offer plus acceptance तो होता ही है बड़ इसमें क्या होता है जिसमें offer की उसका जो benefit है जो consideration है जो summary party को मिलने वाला है वो in future मिलता है कैसे मिलता है in future for example हम समझो कोई hotel में गए है खाना खाने तो खाना खाने गए तो आपे क्या होता है जब एक party आपे खाना खाती है तो उसको पता रहता है कि in future मुझे lawfully उसको payment करना है क्योंकि मैंने उसका खाना खाया है तो खाना खाया है वह एक type contract गो complete करता है पर एक party करता है वह डूसरी party का करती है उसको in future वह lawfully और in future उसको पेमेंट करती है एक benefit उसको देती है उसका loss जाने नहीं देती तो ऐसे आपको लगे एक्जीक्यूटरी और उनिलेटरल कॉंटरेक्ट सेम है बट थोड़ा बहुत उसमें डिफरेंस है पहले मैं क्यों होता है जैसे कि हम दो पार्टी के बीच में कॉंटरेक्ट हुआ है पर एक पार्टी में कम्प्लीट किया और दूसरी पार्टी को जो पिरेड ऑ वह अनसक्सर घैसक्या तो वह तो कोप्रेक्ट है घ्लाटी और यूनियृट चैसे कंटरे एक पार्ट उननौं भी सक्सेषूली क्योंकर यह थो नकिरेंसे आन कॉंडर्ट कोऊआ!" तो यह एक तैक का सक्सेस्फूल एक सक्सेस्फूल कॉंट्राक्ट बन जाता है यह ना इसमें अनसक्सेस है ही ने क्योंकि उसको फ्यूचर का पीरेट भी है कि यह खाना खायगा तो उसको वाँ पे उसको पेमेंट करने कि इसको होटल के ओनर फोगी यूनिलेटरल और सबसे क्योंकि इसमें कुछ मतलब ही ने रहता है क्योंकि पूरा का पूरा का पूरा कैंसल हो जाता है क्योंकि अभी इसमें पूछना कुछ सब्सक्राइब चोटी मोटी प्रॉब्लेम आइए इसलिए एक टाइप का बीगिलेटरल बन जाता है जो फूली कैंसल हो जाता है आप मेरी ऐसी सूप काम ना है कि बस आप यह वीडियो में जितना भी मैंने समझाया है कि कॉन्ड्रेक्ट मैंने वीडियो में समझाय थे बाद में टाइप्स ओपांट्रेक्स में बेरे वीडियो जादा से जादा शेर करें और आपको जो नॉलेज मैंने प्रोवाइट कया है वह भी शेर करें क्योंकि आप जितना अपना नॉलेज आप शेर करोगे उटने आपके जो कंसेप्स से नहें वह आपके क्लीर होगे तो आपको अगर लाइफ में कभी भी कोई भी इंटर्वी में जाओ तो आपको एक्जम्पल के द्वारा याद रहे जाएंगे तो जो आपका जो आपको सक्सेस मिलेगी इसलिए मैं बोलता हूं कि जो मैं वीडियो आपको बेज रहा हूं दिखा रहा हूं वह न आप दूसरे साथ भी शेयर करिए साथ में अपने जो वीडियो अगर आप वीडियो कभी कबर कोई दो फ्रेंड मिले अननोन पसर मिले तो उसके साथ भी आपका नॉलेज शेयर करें तो उससे आपको भी बहुत फाइल होगा आपको लाइफ में क्या वो टॉपिक आप जो भी जो भी नॉलेज है वो कभी आप भूलोगे नहीं इसलिए मेरा वीडियो देखते रही है आगे बड़ी और प्लीज कॉमेंट किये जीए मेरी रिक्वेस्ट है ओके थेंक्यू